हेलो गाइस, ट्रेड अपना कंप्लीट हो चुका है और बड़ा ही अच्छा हमने ट्रेड बनाया था, सोच समझ के काम किया था, लेकिन फिर भी अपना जो है ना Stop-Loss हिट हुई है। छोटा सा Stop-Loss गया, ज़्यादा नहीं। बाकी देखिए जिस तरह का कल क्लोजिंग मिला था ना, मेरे को दो तरह का साइकोलॉजी समझ में आ रहा था मार्केट में, सेलर बायर दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू मैंने देखा, तो मेरे को लग रहा था कि सेलर का Stop-Loss ज़्यादा है, जिस तरह का ओपनिंग भी देखने मिला, और साइकोलॉजी सेंटीमेंट सब समझ के काम किया था। कॉल साइड का ट्रेड हमने बनाया था, छोटा सा Stop-Loss हिट हुआ, उसके बाद मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर रिकवरी करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ठीक है Stop-Loss हिट होने के बाद मैं ज़्यादा दिमाग नहीं लगाता हूँ, छोड़ देता हूँ मार्केट को। बाकी आप ट्रेड देखो। और मार्केट में क्या है ना, देखो कभी-कभी ऐसा होता है ना कि मार्केट चार्ट रिपीट कर देता है। मेरे को लग रहा था मार्केट आज चार्ट रिपीट करेगा नहीं, लेकिन मार्केट ने चार्ट रिपीट कर दिया। हमने भी अपना डिसिप्लिन रूल के साथ अपना जो Stop-Loss रहता है दे के निकल गया, क्योंकि देखिए मार्केट में कुछ भी हो सकता है, प्रोबेबिलिटी बिल्कुल 50-50 का रहता है, ऊपर जाए नीचे जाए। तो ठीक है, आप ट्रेड देखो, बाकी आप बताना आपका कैसा।
हेलो गाइस, तो मार्केट में देखिए हमें छोटा मोटा गैप अप देखने मिल रहा है, तो यहाँ पे हम किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे अगर मार्केट में स्ट्रक्चर देखें, मार्केट में हमें क्या नज़र आ रहा है, सेलिंग आया, रिट्रेसमेंट किया, कहीं ना कहीं क्लोजिंग जो दिया ना रेंज के अंदर क्लोजिंग दिया, तो इसके ऊपर सेलर का Stop-Loss, इसके नीचे बायर का Stop-Loss. बट अगर थोड़ा ध्यान से देखिए दोनों इंडेक्स का मिला है ना, तो हमें समझ में आएगा ज़्यादा कौन सा साइड पोजीशन बना हुआ है। जैसे कि देखिए यहाँ पे पहले सेलिंग में आया, उसके बाद रिट्रेसमेंट के बाद कोई यहाँ पे सेलिंग करने की कोशिश किया, मार्केट गिरावट दिया, उसके बाद कहीं ना कहीं रिट्रेसमेंट कर दिया, यहाँ का जो सेलर था उसको निकाला, फिर से सेलिंग आया, फिर से यहाँ पे देखिए एक डब्लू तरह का पैटर्न बनाया, ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे बायर्स आने का कोशिश किया होगा, मार्केट क्या किया उसको निकाल दिया। अब यहाँ पे साइडवेज हुआ, बायर सेलर दोनों था, ठीक है। अब Bank Nifty में आ जाते हैं। Bank Nifty में देखिए हमें क्या नज़र आ रहा है, मार्केट ब्रेकडाउन दिया, क्लोजिंग कहाँ दिया था, इक्यावन हज़ार के नीचे ही क्लोजिंग दिया। वैसे में क्या होता है, यहाँ पे सेलर आया होगा, इसके ऊपर Stop-Loss अपना डाला होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या समझ में आ रहा है, देखिए मार्केट में साइडवेज मार्केट क्लोजिंग तो दिया, लेकिन सेलर का Stop-Loss कहीं ना कहीं ज़्यादा नज़र आ रहा है, ठीक है। बायर्स को मार्केट निकालने का कोशिश किया, हमें उस तरह का ओपनिंग भी देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कॉल साइड का ट्रेड बनाने का कोशिश करेंगे, लेकिन इतना आसानी से नहीं, जब तक कोई अच्छा मोमेंट। तो यहाँ पे हम पोजीशन बनाने वाले हैं, कॉल साइड में हम काम करेंगे, लेकिन प्रीमियम देखिए एक ही कैंडल में काफ़ी ऊपर आ गया, तो इस तरह से डायरेक्टली भागेगा एक ही कैंडल में तो काम कैसे किया जाएगा। तो गाइज मार्केट कंटिन्यू भाग रहा है ऊपर और मौका नहीं दिया कि मैं यहाँ पे एंट्री बनाऊँ। देखिए प्रीमियम कितना ऊपर आ चुका है, मुझे लगा थोड़ा तो रिट्रेसमेंट करे, एक रेड कैंडल बनाए, लेकिन बैक टू बैक ऊपर ही भाग रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, मैं वेट करूँगा प्रॉपर, मैं टेम्पटिंग होकर बिल्कुल भी अपना पोजीशन नहीं बनाऊँगा। जब तक मुझे एक रिट्रेसमेंट ना मिले, प्राइस ठीक ठाक ना मिले, तब तक मैं यहाँ पे एंट्री नहीं लूँगा। देखिए यहाँ पे डायरेक्टली एंट्री करना मतलब क्या है ना, Stop-Loss बड़ा हो जाएगा, ठीक है। अब मार्केट क्या है, जाने का ऊपर चला जाए, लेकिन बाई चांस अगर रिवर्सल किया ना तो वहाँ पे फिर मार्केट में हम ज़्यादा वेट नहीं कर पाएंगे। उससे बेहतर है हम वहाँ पे वेट करें, थोड़ा बहुत रिजेक्शन लेगा तो फिर हम अपना यहाँ पे ट्रेड बना लेंगे।
ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए हमने पोजीशन बना लिया और बाय किया चौबीस हज़ार आठ सौ का सी ई और प्रीमियम जो बाय हुआ ना एक सौ बावन रुपये के आसपास अपना जो प्रीमियम बाय हुआ। तो बात करते हैं हमने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाया। बाकी सबसे पहले रिस्क डिफाइन करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे अपना पोजीशन क्यों बनाया डिस्कस करेंगे, ठीक है। One fifty two, one fifty two point thirty, ठीक है। तो जो Stop-Loss यहाँ पे बैठ रहा है ना बारह पॉइंट तेरह पॉइंट के आसपास का Stop-Loss है और टारगेट जो मिलेगा ना अपना हाई के आसपास का टारगेट यहाँ पे मिलना चाहिए, ठीक है। तो छोटा सा Stop-Loss है, वन इस टू टू हमने यहाँ पे टारगेट रखा है। बाकी बात करते हैं हमने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बिल्कुल चांस है कि मार्केट गिरता हुआ नीचे चला जाए, ठीक है, लेकिन जो समझ में आ रहा था सेटअप के अकॉर्डिंग, साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे काम किया, ठीक है। तो मार्केट इसका ब्रेकडाउन ना करे ना तो ही यहाँ पे ठीक होगा, वरना फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा अगर ब्रेकडाउन किया तो। थोड़ा सा वेट करते हैं, हम डिस्कस करेंगे। Bank Nifty थोड़ा सा नेगेटिव हो जा रहा है। Bank Nifty को ही ध्यान में रखते हुए थोड़ा पोजीशन बनाया हमने ये वाला, ठीक है। डिस्कस करते हैं हमने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाया। देखिए सबसे पहला हमने क्या डिस्कस किया था मार्केट ओपन होने से पहले कि ये Stop-Loss दोनों साइड Stop-Loss है, बायर सेलर दोनों का, ठीक है। लेकिन ध्यान से अगर देखेंगे ना तो कहीं ना कहीं सेलर का Stop-Loss ज़्यादा है, ये हमें समझ में आ रहा था। देखिए मार्केट में गिरावट आ रहा है, ब्रेकडाउन किया है। एक सेकेंड, पहले मैं ये पोजीशन अपना हैंडल करता हूँ, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। Bank Nifty थोड़ा ज़्यादा ही गिरावट आ गया, कोई बात नहीं, छोटा सा Stop-Loss देंगे, एग्जिट कर देंगे। बाकी ठीक है, प्लान के अकॉर्डिंग हमें हमेशा काम करना चाहिए। Bank Nifty थोड़ा सा ज़्यादा नेगेटिव हो गया। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए अपना Stop-Loss हिट हो चुका है और जो हमने लॉस बुक किया मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ये हमने लॉस बुक कर लिया यहाँ पे। बाकी देखिए लॉजिक बिल्कुल अपना क्लियर था, हमने यहाँ पे काम क्यों किया था, कॉल साइड में। अभी देखिए मार्केट रिकवरी करने का कोशिश कर रहा है। खैर अब कुछ कर नहीं सकते, Stop-Loss हिट हो गया मतलब हिट हो गया, दो बार तीन बार पोजीशन बना नहीं सकते, जाने देते हैं, कोई बात नहीं। छोटा सा Stop-Loss गया, तीन दिन प्रॉफिट, एक दिन Stop-Loss हिट, मैं ये मान के ही चलता हूँ, हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी मेरा व्यू क्लियर था यहाँ पे कॉल साइड में काम करने का, मैं वो आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ लॉजिक। सबसे पहले हमने डिस्कस किया था कि मार्केट में बायर सेलर दोनों का Stop-Loss है, यहाँ पे सेलर बैठा हुआ, यहाँ पे बायर्स बैठा हुआ है। तो मार्केट छोटा मोटा गैप अप ओपन दिया। अब देखिए मार्केट ओपन होते किस तरह का शार्प रेड कैंडल बना है। वैसे में क्या था, यहाँ पे जो बायर्स था ना, मैं समझ रहा था कि मार्केट निकल चुका है और सेलर कहीं ना कहीं देखिए मार्केट ग्रीन कैंडल बनाया नहीं है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर अभी भी पोजीशन होल्ड कर रहा होगा, बायर्स मार्केट से निकल गया होगा। फिर हमने वेट किया कि मार्केट में बाइंग आए कहीं से, फिर देखिए यहाँ पे बाइंग आया। अब डायरेक्टली देखिए हमने यहाँ कहीं पे एंट्री नहीं बनाया, क्योंकि डायरेक्टली इस तरह का गिरावट में कौन सा ठीक नहीं है कि मार्केट इस तरह से रिकवरी कर दे, बहुत कम। फिर हमने वेट किया कि कोई स्ट्रक्चर अच्छा बनाए, उसके बाद देखिए डबल टॉप जैसा बना रहा था। यहाँ पे जब मार्केट थोड़ा बहुत सस्टेन करने लगा ना, तब जाके हमने पोजीशन बनाया। उसके बाद छोटा सा Stop-Loss बैठ रहा था यहाँ पे, ठीक है, तो उसके बाद अपना जो था ना Stop-Loss हिट हो गया, ठीक है। तो इन सब बातों का ध्यान रखा और स्पेशली Bank Nifty में देखे ना, तो Bank Nifty को मैंने ध्यान दिया था कि Bank Nifty में क्या हो रहा था। देखिए एग्जैक्टली कल भी गैप अप ओपन हुआ, ऊपर गया, उसके बाद ब्रेकआउट दिया छोटा सा इक्यावन हज़ार, उसके बाद शार्प गिरावट कर दिया। आज भी देखिए मार्केट गैप अप ओपन होते ही शार्प गिरावट आ गया, राउंड लेवल का ब्रेकडाउन किया, क्लोजिंग प्राइस का भी ब्रेकडाउन कर दिया। वैसे में देखिए बायर्स यहाँ पे बैठा नहीं होगा, सेम कंडीशन। तो Bank Nifty में भी Stop-Loss नहीं है, ऊपर से अपना सपोर्ट लेवल के आसपास से देखिए मोमेंटम भी तेज किया। तो इन सब बातों का ध्यान रखा। उसके बाद हमने पोजीशन बना लिया था कि सेम चार्ट भी मार्केट रिपीट करेगा नहीं, कल ब्रेकआउट देके गिरावट दिया था, तो आज मार्केट इस तरह का ब्रेकडाउन ब्रेकआउट दे के गिरावट करेगा नहीं। बाकी मार्केट ने गिरावट कर दिया तो कर दिया, अब कुछ कर नहीं सकते यहाँ पे। तो ठीक है, हमने अपने लॉजिक के हिसाब से यहाँ पे काम किया। बाकी ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।